नमस्कार दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि कोजागरी पूर्णिमा, जिसे शरद पूर्णिमा के भी नाम से जाना जाता है, इसे रास पूर्णिमा भी कहा जाता है, कौमुदी व्रत भी बोला जाता है, कुमार पूर्णिमा भी कहा जाता है। इस दिन रात को खास खीर बनाकर चांद के नीचे रखने की परंपरा है। मान्यताओं की माने तो इस खीर के कई सेहत से जुड़े फायदे होते हैं। वहीं इसे एक खास मुहूर्त पर खुले आसमान में रखा जाए जाता है। अगर आप भी शरद पूर्णिमा की रात खीर को बाहर रखने का सोच रही हैं तो आज मैं आपको खीर रखने का शुभ मुहूर्त, शरद पूर्णिमा के दिन आपको कौन से शुभ मुहूर्त में चांद की चांदनी में खीर बनाकर रखना है और उसको खीर रखने का तरीका और खाने का तरीका क्या है, दोस्तों इसके बारे में बताऊंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो दोस्तों शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रोदय का समय 13 अक्टूबर 2019 की शाम पाँच बजकर छब्बीस मिनट पे है। आप इसी वक्त खीर बनाकर खुले आसमान में रख सकती हैं। अगर आपके पास खुले आसमान की व्यवस्था नहीं है तो खीर को आपको ऐसे जगह रखना है जहां चांद की रोशनी खीर पर आए। खीर को हो सके तो मिट्टी या चांदी के बर्तन में ही बाहर रखें। अगर आप चांदी के बर्तन में रखेंगे तो वो ज़्यादा फलदायक होगा, ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक खीर रहेगा। और अगर संभव नहीं है तो आप मिट्टी के बर्तन में रखें। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि खीर को सुरक्षित स्थान पर रखें, इसे कोई जानवर या कीड़े मकोड़े जूठा न करें। खीर रात 12 बजने के बाद उठा लेना है और फिर प्रसाद के तौर पर खीर को खुद खाना है, लोगों को बांटना है। और इसी तरह आपको शरद पूर्णिमा के दिन आपको खीर शुभ मुहूर्त में रखिए और इन तरीकों से रखिए और इस तरह से उसको प्रसाद के रूप में खाइए। तो दोस्तों आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.